आप सभी को राधे राधे और मैं ये अपने गाँव वाले घर में निकल चुकी हूँ शोभा यात्रा के लिए, जिसमें बच्चियाँ kalash yatra लेके जाएँगी। ये सब कार्यक्रम Narmada jayanti के उपलक्ष्य में किया जा रहा है, क्योंकि हमारा गाँव नर्मदा नदी के किनारे स्थित है, इसलिए हम सभी लोग Narmada jayanti बड़ी धूमधाम से मनाते हैं। अभी हम सभी लोग एक जगह एकत्रित हुए थे और अब वहाँ जा रहे हैं जहाँ नर्मदा मंदिर बना हुआ है और ये kalash yatra वहीं से स्टार्ट होती है और अन्य कार्यक्रम भी होते हैं। ये नर्मदा मंदिर है, यहाँ पे बच्चियों का पूजन होता है, पंडित जी करते हैं और सम्मानीय नागरिकों द्वारा भी किया जाता है। और इसी मंदिर से चुनरी की यात्रा भी बाहर निकाली जाती है। ये चुनरी माँ नर्मदा को समर्पित की जाती है और यहाँ से पूजन करके, कन्या पूजन करके ही चुनरी को बाहर निकाला जाता है। और सभी नागरिक इसमें माताएँ, बहनें और सभी लोग चुनरी को अपने यथासंभव प्रयास से पकड़ते हैं और माता जी की जय घोष करते हुए इस यात्रा को निकाला जाता है। और लोग माँ कन्याओं का पूजन करते हैं और उसके बाद उसके बाद ही सभी गाँव में लोग इस चुनरी में नीचे साथ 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 चलते जाते हैं और इसको पकड़कर माता जी की पूजन भी की जाती है। और जितनी भी कन्याएँ होती हैं उनकी पूजन करते चलते हैं, उनको नर्मदा मैया का स्वरूप समझकर उनकी पूजा की जाती है। बच्चियाँ सुबह से ही बहुत जल्दी तैयार होकर आ गई थी और बहुत देर से इंतज़ार कर रही थी कि कब ये शोभा यात्रा शुरू शुरू हो और वो लोग चलें, तो इसलिए इतनी सुंदर तैयार होके आई थी। सच में ऐसा लग रहा था जैसे मानो साक्षात नर्मदा जी ही इनके अंदर हैं और इनके स्वरूप में हैं। बहुत अच्छी लग रही थी सभी कन्याएँ, बहुत ही प्यारी लग रही थी। और हमारी शोभा यात्रा नर्मदा मंदिर से शुरू होती है, तो इसमें सभी लोग शामिल होते हैं और लोग इनका पूजन करते हुए फिर शामिल हो जाते हैं और जुड़ जाते हैं। बहुत ही अच्छा लग रहा है, बहुत सुंदर सुंदर भजन चल रहे हैं और सभी लोग भजन करते हुए नर्मदा जी की जय जयकार करते हुए आगे बढ़ते हैं। और नर्मदा मैया हमारी माता है, उन्हें माता के समान मानते हैं, एक नदी नहीं माना जाता, उनकी पूजन की जाती है। बहुत ही अच्छा लगता है ये सारी चीज़ें और इसे एक त्यौहार की तरह मना रहे हैं। गाँव में ये चीज़ तो बहुत अच्छी होती है कि सभी त्योहारों को बहुत दिल से मनाया जाता है। बहुत ही अच्छा लग रहा है यहाँ पे देखिए आप सभी लोग जा रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं। नर्मदा मंदिर से यात्रा आगे बढ़ चुकी है और माँ कैला देवी मंदिर के पास से शुरुआत होगी, वहाँ भी पूजन होगी, माँ नर्मदा जी की आरती होगी, उसके बाद आगे बढ़ा जाएगा। सभी लोग रुक कर वहाँ आरती पूजन करेंगे। ये पूजन माइक में होती है तो सभी लोगों को सुनाई देती है और बहुत अच्छे तरीके से होती है। ये इतना सुंदर दृश्य है, इतना मनोरम है कि मैं आपको इसको बयां नहीं कर पा रही हूँ। जिस तरीके से जो मुझे अनुभव हो रहा है वो तो बहुत ही बहुत ही सुंदर है। इसमें केवल हमारे ही गाँव के नहीं और लोगों, लोग भी शामिल होते हैं। ये देखिए मुझे झंडा छूने के लिए मौका मिला, मुझे बहुत खुश हुई। मैं, मैंने भी चाहा कि मैं भी झंडे को हिलाऊं और बोलूं कि जय नर्मदा मैया की जय। तो मैंने थोड़ी देर के लिए ले लिया था बच्चों से, क्योंकि मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। मुझे ऐसे काम बहुत अच्छे लगते हैं। धार्मिक आयोजनों में मेरी विशेष रुचि है। सभी लोग जय जयकार करते हुए आगे बढ़ रहे हैं। देखिए ये जो आपको दूर से दिखाई दे रहा है ये केला देवी माता का मंदिर है। ये कार्यक्रम साल में एक बार होता ही है। यहाँ पे सभी लोग जा रहे हैं। ये जो आगे आपको जो दीवार दिखाई दे रही है ये यहाँ की यज्ञशाला है। यहाँ भी अच्छे अच्छे कार्यक्रम होते हैं और नर्मदा नदी के दर्शन आपने अभी किए। अब यहाँ पे कन्याओं का पूजन बारी बारी से जिनके घर के सामने से यात्रा निकल रही है और मोहल्ले से होते हुए लोग आके पूजन कर रहे हैं और कन्याओं के पैर लग रहे हैं और सभी लोग बहुत अच्छा अनुभव कर रहे हैं। और बच्चों, बच्चियाँ भी बहुत प्रसन्न हैं। देखिए इतनी प्रसन्न है कि बहुत अच्छे से इनको नृत्य करने का मन हो रहा था कि हम नृत्य करें। देवी जी के गाने बज रहे हैं और सभी लोग बहुत प्यारा कर रही हैं, बहुत अच्छी हैं। ये सब केवट परिवार से हैं। इन लोग बहुत प्रैक्टिस करी है इस चीज़ के लिए कि हम करेंगे तो वो कर रही हैं। और बच्चे भी शामिल हैं। यहाँ किसी प्रकार की रोक टोक नहीं है किसी को, जो भी स्वेच्छा से जो करना चाहता है, जो कि धार्मिक आयोजन के अनुरूप हो। ये महाराज जी हैं, ये महाराज जी हैं, इनकी पूजन की जा रही है। इनके ही छत्र छाया में यह कार्यक्रम आयोजित हो रहा है और इनकी बड़ी कृपा है। ये भी नर्मदा जी की पूजन कर रहे हैं, नर्मदा मैया की कन्या स्वरूपा की पूजन करते हैं। इसके बाद यहाँ से हम आगे बढ़ेंगे। तो अभी पूजन चल रही है, सभी लोग बहुत प्रसन्न हैं और जितने भी गाँव में महिला पुरुष जो पूजन करने के इच्छुक हैं वो सभी लोग इनका पूजन करते हुए माँ नर्मदा को प्रणाम करते हुए आगे बढ़ते हैं और इन कन्याओं को नारियल और पैसे भेंट कर रहे हैं जो कि हम अभी रख रहे हैं और बाद में इनको दिए जाएंगे। तो ये सभी लोग बहुत खुश हैं, बच्चियाँ भी, और इनको थकान भी नहीं लग रही है क्योंकि कलश लेके चल रही हैं। इनके हाथों में दर्द भी होता है लेकिन खुशी इतनी ज़्यादा रहती है कि हम इस यात्रा में शामिल हैं तो वो दर्द भी महसूस नहीं करती हैं ये लोग। वो जबकि छोटी छोटी कन्याएं हैं। बहुत ही अच्छा लग रहा है। देखिए महाराज जी सब अभी भी पूजन कर रहे हैं, पूजन अर्चन चल रहा है अभी और गांव की महिलाएं भी कर रही हैं और सभी लोग देख रहे हैं कि कन्याएं कितनी सुंदर लग रही हैं। आप भी देखिए, बहुत प्यारी कन्याएं हैं। गांव की महिलाएं भी हमारे साथ जा रही हैं और जुड़ती जा रही हैं। जिनके घर के सामने से यात्रा बढ़ रही है तो जो जो महिलाएँ इच्छुक हैं वो जुड़ती जा रही हैं और जो चुनरी पकड़ के उसका पुण्य लेना चाह रही हैं वो थोड़ा सा पीछे चल रही हैं क्योंकि चुनरी पीछे चल रही है, कलश वाली कन्याएँ आगे चल रही हैं और चुनरी लेके जेंट्स लोग आ रहे हैं और उनके पीछे फिर महिलाएँ जुड़ती जा रही हैं। इस प्रकार ये शोभा यात्रा आगे बढ़ती जा रही है। ये हमारे गाँव में पीर बाबा चौक है, यहाँ पे पीर बाबा की मज़ार भी बनी हुई है, तो वहाँ पे भी पूजन हो रही है। बहुत बड़ा चौक है ये, यहाँ पे पूजन चल रही है, सभी लोग पूजन कर रहे हैं, एक एक करके बारी बारी पूजन कर रहे हैं। महिलाएँ ज़्यादा हैं तो उनसे कह रहे हैं हम लोग कि आप लोग जल्दी जल्दी कीजिए ताकि अगले का भी नंबर लगे और हमें यात्रा को आगे भी तो बढ़ाना है, ज़्यादा लेट भी नहीं होना है क्योंकि कन्याएँ थक जाती हैं, छोटी बच्चियाँ हैं। तो इस यात्रा को हमें एक सीमित समय में ही ले जाना है, इसे हम गाँव में ही घुमाएँगे और सभी लोग दर्शन पूजन करते हुए आगे बढ़ते जाएँगे। इसी के साथ मैं अपने इस ब्लॉग को समाप्त करती हूँ। राधे राधे।